नमस्कार, मैं हूं विवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं The Front. अब सिर्फ 60 घंटे का इंतजार है। जी हां, निर्भया के गुनहगारों के पास सिर्फ 60 घंटे बचे हैं। 60 घंटे के अंदर अगर उन्होंने राष्ट्रपति के पास दया याचिका डाल दी, चार में से एक गुनहगार की दया याचिका को राष्ट्रपति खारिज कर चुके हैं, तीन के पास अभी भी मौका है राष्ट्रपति के पास दया याचिका लगाने का। अगर तीन गुनहगारों ने 31 तारीख की दोपहर के पहले, यानी कि अब से अगर गिने तो लगभग 60 घंटे हो रहे हैं, इन 60 घंटों के अंदर अगर इन गुनहगारों ने राष्ट्रपति के पास दया याचिका डाली और अगर वो खारिज नहीं हुई, अगर उस पर मामला लंबित रहा, अगर उसको टाला गया या उस पर सुनवाई के लिए आगे का वक्त दिया गया, तो 1 फरवरी को इन गुनहगारों की होने वाली फांसी भी टल सकती है। जी हाँ, ये एक अहम बात है इस पूरे मामले में। आपको बता दें कि 60 घंटे अब बचे हैं, 60 घंटे का और बस इंतजार है और इन गुनहगारों की फांसी 1 फरवरी को सुनिश्चित हो जाएगी अगर ये दया याचिका राष्ट्रपति के पास नहीं दायर करते हैं तो। लेकिन इस बीच में Tihar Jail में पूरी तैयारियां कंप्लीट हो चुकी हैं। कल शाम में, शाम के 6 बजे के आसपास Tihar Jail में गेहूं की बोरियों और रेत भरी हुई बोरियों के साथ फांसी का रिहर्सल कर लिया गया है, ट्रायल कर लिया गया है। आपको बता दें कि बक्सर से जो रस्सियां मंगाई गई थीं, उन रस्सियों पर इनकी वजन के मुताबिक रेत और गेहूं के बोरे डाल करके उनको फांसी से लटकाया गया, उन रस्सियों की परख की गई और ये चेक किया गया है कि सब कुछ ठीक है या नहीं है। तिहाड़ प्रशासन की माने और Tihar Jail से के सूत्रों की माने तो ये पूरा ट्रायल कल शाम में कंप्लीट किया गया है, लगभग शाम के 6 बजे। इसके बाद इन चारों गुनहगारों की जो स्थिति है, खौफ के साए में और मौत की दहशत उनको साफ-साफ सुनाई दे रही है, मौत की आहट उनको सुनाई दे रही है और वो लगातार जो है वो रोए जा रहे हैं, ये बताया जा रहा है तिहाड़ प्रशासन के सूत्रों के द्वारा। एक बात आपको और अहम जानकारी आपको दे दें कि जिस गुनहगार की भी फांसी होनी होती है जेल के अंदर, उसके स्वास्थ्य की देखभाल करना Tihar Jail या जिस जेल के अंदर वो होते हैं उनकी जिम्मेदारी होती है और इसके लिए दोनों टाइम इस वक्त जो है 24 घंटे में दो बार इनका मेडिकल चेकअप हो रहा है। और ये बताया जा रहा था कि एक गुनहगार की हालत 2 दिन पहले काफ़ी ख़राब हो गई थी, जिससे भी ये माना जा रहा था कि इन गुनहगारों की फांसी पर इसका कोई असर पड़ सकता है। लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि इन चारों की मानसिक हालत भी ठीक बताई जा रही है और इनका शारीरिक स्वास्थ्य भी ठीक है, यानी कि 1 फरवरी को फांसी में कोई अड़ंगा नहीं है। अगर बाकी बचे तीन गुना मुकेश की याचिका जो खारिज हो चुकी है, उसके बाद जो पवन, विनय और अक्षय की दया याचिका अगर राष्ट्रपति के पास नहीं जाती है या ये नहीं दायर करते हैं तो इन गुनहगारों की 1 फरवरी को फांसी होनी निश्चित है। इस बीच आपको ये भी बता दें कि तिहाड़ जेल के अंदर जाकर इन चारों गुनहगारों के परिवार वालों ने इनसे मुलाकात कर ली है। आपको बता दें कि आखिरी तिहाड़ प्रशासन ने जब ये इनसे बोला था कि अगर किसी परिवार वालों से मिलना चाहते हैं, अंतिम इच्छा जब पूछी गई थी उस वक्त इन लोगों ने कुछ नहीं बोला था, लेकिन बाद में जो रिप्लाई किया है उसके आधार पर इनके परिवार वालों के जिन जिन सदस्यों से इनके मिलने की इच्छा थी उनसे मुलाकात तिहाड़ प्रशासन ने करवा दी है। यानी कि सारी औपचारिकताएं पूरी हो चुकी है, सारी औपचारिकताएं खत्म होती जा रही हैं और अब बस 60 घंटे का इंतजार है। 60 घंटे और उसके बाद इन चारों गुनहगारों की फांसी तय है। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।
सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा YouTube चैनल The Front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।